तो हेलो एवरीवन, आज की जो वीडियो है वो अपनी होने वाली pharyngeal arches के ऊपर। और जो pharyngeal arches के जो वीडियो है याद रखना है one of the most important topic अपना होता है यूनिवर्सिटी का pharyngeal arches. इसके ऊपर होता क्या है, वो मेनली आपसे derivatives पूछते हैं pharyngeal arches के, उसके ऊपर आपको शॉर्ट नोट दे सकते हैं, आपसे वाइवा में पूछ सकते हैं, या फिर वो आपसे डायरेक्ट इस पे जो है एमसीक्यू भी इस पे आ जाते हैं pharyngeal arches पे। तो pharyngeal arches आप अच्छे से ध्यान से पढ़ना इसके derivatives. आज की वीडियो समझाने के लिए मैं आपको ज्यादा से ज्यादा जो है डायग्राम से ही फिर से समझाने वाला हूँ।
तो ये वाला डायग्राम जो है अपने फोर्थ वीक का एम्ब्रियो का डायग्राम है और इस फोर्थ वीक के एम्ब्रियो के डायग्राम में आपको सबसे पहले दो यहाँ पे बल्जेस देखने को मिलते हैं। ऊपर की तरफ ये अपना होता है हेड बल्ज और यहाँ पे जिस तरफ अपना हार्ट आपका डेवलपमेंट स्टार्ट हो रहा है हार्ट का, इसको अपन बोलते हैं कार्डिक बल्ज। और इस हेड और कार्डिक बल्ज के बीच में आपको पूरा प्रेजेंट होता है नेक, और इस नेक में आपको यहाँ पे कुछ आर्चेस दिखाई दे रहे होंगे, इन्हीं आर्चेस को अपन बोलते हैं pharyngeal arches. और जो pharyngeal arches जो हैं यही अपने आगे कुछ मसल के derivative देते हैं, कुछ कार्टिलेज, आर्टरी और नर्व के derivative, यही सारे आर्चेस बनाते हैं। तो अब मैं आपको सबसे पहले बताऊं, टोटल अपने पांच मेन फंक्शनल pharyngeal arches होते हैं। First pharyngeal arch, second pharyngeal arch, third pharyngeal arch, fourth pharyngeal arch और फिर सिक्स्थ pharyngeal arch. आप यहाँ पे देखो फोर्थ के बाद जो है अपना सिक्स्थ pharyngeal arch आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि जो फिफ्थ pharyngeal arch जो होता है ना वो बाद में अपना डिसअपियर हो जाता है। तो टोटल आपको यहाँ पे क्या पांच pharyngeal arches देखने को मिलते हैं अपने फंक्शनल। देन अब मैं आपको ये सारे pharyngeal arch को अच्छे से डिटेल में दिखाता हूँ। उसके लिए मैं आपको इस क्रॉस सेक्शन में अपना pharyngeal arch को दिखाता हूँ। तो ये जो डायग्राम है यहाँ पे आपको क्लियरली अपने सारे pharyngeal arches आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। टोटल यहाँ पे फर्स्ट pharyngeal arch है पूरा, देन ये सेकंड pharyngeal arch है, देन ये थर्ड pharyngeal arch है, और ये अपना फोर्थ है, और ये अपना सिक्स्थ pharyngeal arch है। देन अब आपको यहाँ पे सारे pharyngeal arches देख रहे होंगे। देन इन दोनों pharyngeal arches के बीच में ये जो स्पेस प्रेजेंट है ना अपने आउटर साइड में, इसे अपन बोलते हैं pharyngeal क्लेफ्ट। और इसके अलावा यहाँ पे एक और कैरेक्टरिस्टिक फीचर मैं आपको बताऊं, टोटल यहाँ पे pharyngeal arches के जो तीन लेयर्स होती हैं, इसकी आपको लेयर दिखाने के लिए मैं क्या करता हूँ, ये वाला डायग्राम दिखाता हूँ। देन इसकी ये जो आउटर लेयर जो है अपने pharyngeal arch की, वो अपनी बनती है एक्टोडर्म से। देन इसकी बीच वाली जो लेयर है वो अपनी मीजोडर्म की लेयर है, और इसके अंदर की तरफ ये जो अपनी लेयर है अपने pharyngeal arch की, वो अपनी एंडोडर्म की लेयर है। तो टोटल यहाँ पे अपनी तीन लेयर होती हैं अपने pharyngeal arch की। देन अब मैं क्या करता हूँ, आपको एक pharyngeal arch जूम करके डिटेल में बताता हूँ। तो अब आप देखो ये जो अपना फर्स्ट pharyngeal arch जो है उसके अंदर अपना एक अपना कार्टिलेज के कुछ derivative प्रेजेंट है, इसी कार्टिलेज से अपनी कुछ मसल भी अटैच होंगी। देन उस मसल को सप्लाई करने के लिए यहाँ पे नर्व प्रेजेंट है, और अपनी उसी को मसल को सप्लाई करने के लिए अपनी कुछ आर्टरी भी प्रेजेंट है। तो टोटल मैं आपको बताऊं, अपने जो pharyngeal arches जो होते हैं ना, उससे अपने कार्टिलेज के derivative आते हैं, मसल के derivative आते हैं, नर्व के derivative आते हैं, नर्व के derivatives आते हैं और अपने आर्टरी के derivatives आते हैं। और सारे derivatives आपको अच्छे से याद होना चाहिए।
उसके अलावा अब मैं आपको इन सारे pharyngeal arches के नाम बताता हूँ। तो ये जो अपना फर्स्ट pharyngeal arch जो है इसे अपन मैंडिबुलर आर्च भी कहते हैं कि यहीं से अपनी मैंडिबल बोन जो है डेवलप्ड होती है। Then second pharyngeal arch का अपना नाम होता है hyoid pharyngeal arch. Then third, fourth और सिक्स्थ pharyngeal arch का कोई भी स्पेसिफिक नाम यहाँ पे बताया नहीं गया है। उसके अलावा अगर आप यहाँ पे फर्स्ट pharyngeal arch डिटेल में देखो तो यहाँ पे आपको दो स्वेलिंग दिखाई दे रही होंगी अपने pharyngeal arch में बीचों बीच। देन इन दोनों स्वेलिंग को अपन बोलते हैं लिंगुअल स्वेलिंग। देन इसको अच्छे से दिखाने के लिए मैं तुम्हें एक और डायग्राम दिखाता हूँ। देन तुम यहाँ पे देखो तो तुम्हें और क्लियरली दिखाई देगा। ये जो अपना फर्स्ट pharyngeal arch जो है उसमें जो दो स्वेलिंग आपको देखने को मिल रही है उसे अपन बोलते हैं लिंगुअल स्वेलिंग। उस लिंगुअल स्वेलिंग में जस्ट नीचे अपना एक और स्वेलिंग प्रेजेंट है, इसे अपन बोलते हैं ट्यूबरकुलर एम्पायर। आपको यहाँ पे एक और स्वेलिंग देखने को मिलेगी, इसे अपन बोलते हैं हाइपोब्रेकियल एमिनेंस। इस हाइपोब्रेकियल एमिनेंस को मैं तुम्हें ये वाला डायग्राम से दिखाता हूँ। देन ये वाला डायग्राम थोड़ा ब्लर है बट तुम्हें क्लियरली यहाँ पे दो लिंगुअल स्वेलिंग दिखाई दे रही होंगी और एक अपने यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको हाइपोब्रेकियल एमिनेंस। और इन्हीं सारी चीज़ों से अपना टंग का डेवलपमेंट होता है, वो अपन नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। देन मैंने अब आपको क्या अपने सारे pharyngeal arches बता दिए, अब मैं आपको इनके derivatives बताता हूँ। तो ये जो पूरा चार्ट है ना, इसके अंदर सारे derivative हैं हमने pharyngeal arch के। तो सबसे पहले अपन हमने फर्स्ट pharyngeal arch के नर्व के derivative देखते हैं। तो अपने फर्स्ट pharyngeal arch से अपनी जो फिफ्थ क्रेनियल नर्व जो होती है ट्राइजेमिनल नर्व, वो डेवलप्ड होती है। उसके अलावा अपने सेकंड pharyngeal नर्व, उसके अलावा अपने सेकंड pharyngeal arch से अपने सेवन्थ मतलब कि फेशियल नर्व फेशियल नर्व डेवलप्ड होती है। देन थर्ड से अप, अपना आती है ग्लोसोफेरेंजियल नर्व, और फोर्थ से जो है वो pharyngeal arch से अपना डेवलप्ड होता है superior laryngeal branch of vagus nerve. तो टोटल मैंने आपको सबसे पहले इनके पूरे नर्व के derivative बता दिए। देन अब अपन आते हैं मसल के derivative पे। तो फर्स्ट pharyngeal arch से अपने पूरे जो मस्टिगेटरी वाली मसल होती है ना, मसल ऑफ मस्टिगेशन, जिसमें अपनी टेम्पोरालिस, मेजेटर और टेरिगोइड मसल आती है, वो सारी मसल अपनी जो है ना फर्स्ट pharyngeal arch से अपनी डेवलप्ड होती है। उसके अलावा अपनी interior belly of digastric muscle और अपनी टेंसर विलाई पैलेटिनी और टेंसर टिम्पेनी, ये दोनों मसल भी अपनी फर्स्ट pharyngeal arch से डेवलप्ड होती है। उसके अलावा अपन आर्टरी देखें तो यहाँ पे मैक्सिलरी आर्टरी और अपना एक्सटर्नल कैरोटिड आर्टरी भी फर्स्ट pharyngeal arch का ही derivative है। मैंडिबल बोन बनाती है, मेलस बनाएगी, इनकस बोन, ये सारी बोन जो है वो अपना फर्स्ट pharyngeal arch से ही derivative इनका होता है। देन फिर अपन सेकंड की बात करें तो सेकंड में जितनी भी अपनी फेशियल एक्सप्रेशन करने वाली मसल होती है ना, जैसे कि अपनी ऑर्बिकुलरिस ओरिस या फिर ऑर्बिकुलरिस ऑक्यूलिस और अपने जाइगोमेटिक मसल, बक्सीनेटर मसल, ये सारी मसल का ओरिजिन अपने सेकंड pharyngeal arch से ही होता है। उसके अलावा अपनी पोस्टीरियर बेली जो होती है डाइगेस्ट्रिक मसल की, वो भी सेकंड pharyngeal arch से derivative होता है। तो इनके derivative ना या तो आपसे direct as a short note में पूछ लेंगे तो मैं याद कर लेना, या फिर वो एमसीक्यू में भी आ, आ सकता है कि अपनी कौन सी नर्व कौन से pharyngeal arch से derivative होता है। उसके अलावा वो आपसे ये पूछ सकते हैं कि पोस्टीरियर बेली जो होती है डाइगेस्ट्रिक मसल की, वो कहाँ से डेवलप्ड होती है। तो याद रखना पोस्टीरियर बेली जो है वो अपने सेकंड pharyngeal arch से डेवलप्ड होती है और उसकी इंटीरियर बेली जो होती है डाइगेस्ट्रिक मसल की, वो अपनी फर्स्ट pharyngeal arch की derivative होती है।
उसके अलावा स्टाइलोहाइयोइड मसल और अपनी स्टेपिडियस मसल, ये, ये भी अपनी सेकंड pharyngeal arch का ही derivative है। देन अब अपन यहाँ पे बोन की बात करते हैं तो बोन के अंदर यहाँ पे क्या रहता है मैं आपको बताऊं। अपना मैनिब्रियम ऑफ मेलस, मतलब ऊपर अगर आप देखो तो अपना जो मेलस बोन है उसका हेड अपना फर्स्ट pharyngeal arch से बन रहा था, लेकिन जो मैनिब्रियम जो होता है अपना मेलस का वो सेकंड pharyngeal arch का डेरिव होता है। उस-, उसके अलावा अपना जो हाइयोइड बोन जो होता है ना उसका लेसर हॉर्न, उसके अलावा उसका हाइयोइड बोन का अपना स्टाइलॉइड प्रोसेस, उसके अलावा स्टाइलोहाइयोइड लिगामेंट, ये सारी चीज़ें भी अपनी सेकंड pharyngeal arch से डेवलप्ड होती है। और मैं आपको याद दिला दूं सेकंड pharyngeal arch का नाम अपना हाइयोइड, हाइयोइड आर्च भी था, क्योंकि यहाँ से जो है अपना मोस्ट ऑफ हाइयोइड बोन जो होती है ना वो अपने सेकंड pharyngeal arch का ही derivative होती है। फिर अपन थर्ड pharyngeal arch में आए तो यहाँ पे तीन मसल आती हैं थर्ड pharyngeal arch से, एक अपना stylopharyngeal and superior and middle constrictor muscle, उसके अलावा कॉमन और इंटरनल कैरोटिड आर्टरी जो है वो भी अपनी थर्ड pharyngeal arch से ही आती है। और अपना जो हाइयोइड बोन का जो ग्रेटर हॉर्न और लोअर बॉडी जो होती है ना हाइयोइड बोन की, वो अपनी थर्ड pharyngeal arch का ही derivative होती है। फिर अपन लास्ट फोर्थ में देखते हैं तो फोर्थ में जितनी भी अपनी जो लैरिंग्स की मसल जो होती है ना, जैसे कि अगर अपन बात करें cricothyroid, instricts, intrinsic muscle of soft palate भी जो है अपने फोर्थ pharyngeal arch से डेवलप्ड होती है। उसके अलावा आर्टरीज में अगर अपन बात करें तो अपने जो एओर्टिक आर्च होता है, देन राइट सबक्लेवियन, देन अपनी ब्रेकियोसेफेलिक वेन, देन, देन अपनी ब्रेकियोसेफेलिक आर्टरी, ये भी अपनी जो है अपनी फोर्थ pharyngeal arch से डेवलप्ड होता है। देन अपनी फोर्थ pharyngeal arch से कोई भी बोन डेवलप नहीं होती, यहाँ पे सिर्फ उन दो कार्टिलेज का एक्चुअली में यहाँ पे डेवलपमेंट होता है, उससे उसे अपन बोलते हैं अपनी थायराइड और क्यूनिफॉर्म कार्टिलेज। तो ये इतने सारे जो हैं अपने derivative होते हैं टोटल। पूरा pharyngeal arch के derivative जो हैं आपको सारे अच्छे से याद होने चाहिए। आप इसमें नर्व, मसल और बोन के याद कर सकते हो, एक बार आर्टरी छोड़ भी सकते हो, बट मेनली एमसीक्यू जो होते हैं ना वो अपने मसल से बनते हैं और अपने इसके नर्व वाले पार्ट से बनते हैं। तो ये सारा पार्ट आपको याद करना पड़ेगा। देन नेक्स्ट वीडियो जो है वो अपनी होने वाली टंग के ऊपर, और उस वीडियो का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे मिल जाएगा।